नमस्कार मित्रों, कहते हैं कि संसार उनका होता है जो इसे फलदार वृक्ष समझकर जोर से हिलाते हैं और इसके फलों का आनंद लेते हैं। लेकिन इतिहास उनका होता है जो देवताओं की तरह अमृत नहीं, लेकिन शिव की तरह हलाहल पीते हैं, अपने लिए नहीं लेकिन औरों के लिए जीते हैं। ऐसा ही जीवन था प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की मुख्य प्रशासिका डॉक्टर राजयोगिनी Dadi Prakashmani जी का। उन्होंने अपना समूचा जीवन विश्व कल्याण अर्थ समर्पित कर दिया। ईश्वर के पथ पर चलते हुए, आध्यात्म के पथ पर चलते हुए लाखों करोड़ों लोगों को उन्होंने प्रेरित किया आध्यात्म के पथ पर चलने के लिए। अपने आदर्श जीवन से, अपने प्रेरक व्यक्तित्व से उन्होंने लोगों के दिलों पर एक अमिट छाप छोड़ी। आज दादी जी के जीवन चरित्र पर और उनके जीवन से प्रेरित होने के लिए हम सब बैठे हैं और चर्चा करने जा रहे हैं उनके जीवन पर आदरणीय डॉक्टर निर्मला दीदी जी से, जो कि दादी के साथ लंबे समय तक रहीं, उनसे प्रेरित हुईं और उनकी शिक्षाओं को जीवन में लाते हुए उन शिक्षाओं को औरों तक भी पहुंचाया। आइए दीदी से मिलते हैं और दादी जी के जीवन चरित्र पर प्रकाश लेते हैं। दीदी, बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन है आपका।
ओम शांति।
ओम शांति दीदी। अ, दीदी, अ, जब दादी जी के बारे में आप किसी से भी बात करती हैं या दादी का चित्र आपके सम्मुख आता है तो क्या आपके मन में उभर कर आता है?
दादी जी संस्था के सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन और स्पिरिचुअल हेड नहीं रही, परंतु सबके माँ फ्रेंड बनकर रही और उनका ज्ञान योग की गहराई में जाना और धारणा की बात भल करके कोई शिक्षा देते थे, परंतु इतनी मिठास से देते थे जो कोई हर्ट नहीं होता था।
जी। हम्म, हम्म।
सभी वो शिक्षाएँ जीवन में धारण करने की कोशिश करते थे। मतलब उन्होंने अनेकों को आप समान बनाया।
दीदी, आपने कहा कि वो बिल्कुल ही मातृवत पालना देती थीं, एक फ्रेंड की तरह रहती थीं, तो आपने इस चीज़ का कैसे और किस रूप में अनुभव किया कि हाँ, कभी आप उनके साथ बैठती थीं तो माँ या दोस्त के रूप में उन्होंने आपसे कुछ साझा किया, कुछ शिक्षा दी, कोई बात कही?
वैसे दादी ने ज़्यादा शिक्षा नहीं दी पर्सनली।
जी।
क्या है कि कभी-कभी हम लोग आरसी मीटिंग करते थे तो dadi janki आती थी और दादी प्रकाशमणि को भी बुलाते थे।
हम्म।
और dadi janki कहती थी, दादी इन सब की वीकनेस बताओ, क्या उनको करना है।
जी।
तो दादी कहती नहीं, कोई वीकनेस नहीं, कोई शिक्षा विशेष नहीं है उन्हों के लिए, ये सब ठीक काम कर रही है।
जी, जी।
तो दादी जी सबका गुण देखती थी और उन्हों को रूहानियत में प्रेरित करते थे।
हम्म।
पर फ्रेंड के रूप में वो पीस पार्क में हम लोगों के साथ आती थी और खेल खेलते थे, कभी बैडमिंटन, कभी क्रिकेट, कभी डांस, सब करते थे।
जी। हम्म। जी, जी, जी।
और कई लोग हैं वो पांडव भवन के आंगन में भी दादी से बैडमिंटन खेलते थे।
<laughs> जी, जी। ऐसे मतलब दादी एक स्पिरिचुअल हेड तो थी, लेकिन सबसे मिल कर के इस रूप में रहा करती थी कि उनको एक दोस्त की भासना आती थी। अ, दीदी आपको क्या लगता है दादी का क्या विशेष पुरुषार्थ था जो दादी दादी बन गई?
दादी माँ थी जैसे, और उसको कहते थे मुन्नी मम्मा,
हम्म, हम्म।
थ्री फोर्थ।
अच्छा। <laughs>
तो क्या है, भल वो यंग एज में ज्ञान में आई, पर शुरू से ही उनको बाबा ने जिम्मेवारी दे दी थी
जी।
और वो जिम्मेवारी उन्होंने बहुत अच्छी रीति से बजाए।
निभाए। जी।
मम्मा बाबा को बहुत अच्छा फॉलो किया और जैसे ज्ञान, योग, धारणा, सेवा में सभी में नंबर वन फर्स्ट क्लास थी।
जी, जी।
और उन्होंने अंग्रेजी का इतना लेक्चर नहीं कर सकती थी, परंतु अंग्रेजी समझ जाती थी और यूएन में भाषण किया।
हम्म।
यहाँ मधुबन में भी यूएन के सेक्रेटरी जनरल को बुलाकर भाषण किए।
जी।
और साधु सन्यासियों को भी उन्होंने रिस्पेक्ट देकर बहुत समीप लाया।
हम्म।
1960s में जब हम सन्यासियों को मिलने जाते थे या राखी बांधने जाते थे, वो मना करते थे कि हमने तो अपनी बहनों को छोड़ दिया, आपको क्यों बहन बनाएंगे।
हम्म।
या शास्त्रों की बात 100% सच है, आपकी बात हम नहीं मानेंगे।
जी। हम्म।
परंतु दादी ने संत सम्मेलन, धर्म सम्मेलन, सर्वधर्म सम्मेलन आदि यहाँ आयोजित किया मधुबन में, और सब सन्यासियों को इतना प्यार से रखा।
जी।
उनके कमरों में जाकर पूछती थी सब ठीक ठाक है,
हम्म।
और वो लोग बहुत खुश होके गए।
जी, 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 बहुत सुंदर। अ, दीदी, जैसे आपने कहा कि बाबा पहले से ही उनको जिम्मेवारियाँ दिया करते थे, तो ये जो विशेष बाबा ने जिम्मेवारी का ताज फिर अपने अव्यक्त होने के समय दादी को दिया, तो इतनी सारी, अ, दादियाँ थीं, बहुत लगभग 400 तो विशेष थे ही जो कि आदि रत्न के रूप में थे, लेकिन दादी में ऐसा क्या खास बाबा ने देखा जो ताज इस पूरे विश्वविद्यालय का उनके सिर पर रखा?
नेचुरली बाबा के बच्चे नंबर वन हैं
जी।
और दादी नंबर वन थी,
हम्म।
इसलिए बाबा ने, क्योंकि मम्मा तो ब्रह्मा बाबा के पहले ही इस संसार से विदाई ले चुकी थी, तो बाकी नंबर वन दी मनमोहिनी दीदी और दादी जी रहे।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी। तो दादी ने फिर किस रूप में जो बाबा के कार्य थे, जिस रूप में बाबा और मम्मा पूरे यज्ञ का संचालन करती थीं, क्या एक विशेष परिवर्तन आपने देखा कि दादी के सिर पर ताज आया तो उन्हीं परंपराओं को दादी ने आगे बढ़ाया, या उस, उस जिम्मेवारी को किस रूप में दादी ने लिया, कैसे इसे जैसे आगे की ओर इस यज्ञ की सेवाओं को, विद्यालय की सेवाओं को बढ़ाया?
दादी जी ने पूरा मम्मा बाबा को फॉलो किया, जो भी रस्म रिवाज थी वो फॉलो किया।
जी।
तो एडमिनिस्ट्रेशन का तो बाबा ने भी पहले से ही सारा ठीक कर दिया था, दादी ने फॉलो किया।
हम्म, हम्म।
आज भी यहाँ जब प्रोफेशनल लोगों की रिट्रीट चलती थी तब एक साइंटिस्ट ने मुझे कहा कि यहाँ का मैनेजमेंट इतना अच्छा है, आपने मैनेजमेंट कहाँ सीखा?
जी। हम्म, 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 हम्म।
तो जैसे जनरेशन बाय जनरेशन बाबा ने जो शुरू किया वो दादी जी ने चालू रखा, हमको भी सिखाया।
जी। हम्म।
मैंने कहा मैं तो डॉक्टर हूँ, मैंने मैनेजमेंट का कोर्स नहीं किया है, परंतु हमने ये हमारे ब्रह्मा बाबा और दादी जी से सीखा।
<laughs> जी। जी, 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 जी। अ, दीदी मैनेजमेंट की जब बात आती है तो दादी जी एक ख़ास बात कहती थी, हमने सुन रखा है कि मैं अपने आप को हेड नहीं समझती, क्योंकि हेड समझती, समझेंगे तो हेडेक हो जाएगा। तो अपने आप को किस भाव से फिर वो चलाती थी, क्योंकि हेड को तो हेड के रूप में रहना ही पड़ता है, सबको ऑर्डर्स देने पड़ते हैं, सबको शिक्षाएँ देनी पड़ती हैं, तभी तो व्यवस्था सुचारू रूप से चलता है। तो फिर दादी कैसे इस चीज़ को, इतने बड़े विश्वविद्यालय को चलाती थी?
अपने को हमेशा निमित्त समझते थे, करावनहार परमात्मा है, और हमेशा लाइट रहते थे। हम लोगों ने पूछा विदेशियों ने कि दादी आप ऐसे कैसे लाइट रहती है? कहती है मैं तो सिर्फ निमित्त हूँ ना। तो रात को सोते ही एक मिनट में उनको नींद आ जाती थी,
अच्छा। <laughs>
क्योंकि जब जिम्मेवारी समझकर, बोझ समझकर टेंशन करते हैं, जल्दी नींद नहीं आती।
जी।
पर वो एक मिनट में सो जाती थी और हमेशा लाइट और हर्षित रहती थी।
जी, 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 जी। मतलब अपने आप को निमित्त समझ करके चलती थीं, अपने आप को इस रूप में बड़ा नहीं समझती थीं। हम सब के लिए भी सीखने की बात है दीदी ना, तो कई बार छोटी सी जिम्मेवारी होती है और बड़े बोझिल हो जाते हैं कि अब इस काम को कैसे करेंगे, कैसे करेंगे आदि आदि। अ, अ, दीदी, जब दादी जी, हमने सुन रखा है कि दादी जी जब खास करके मुरली सुनाती थी तो वो मुरली बहुत ही रस से भरा हुआ होता था और ऐसा लगता था कि बाबा ही हमें सुना रहे हैं। तो दादी का क्या मुरली के लिए किस प्रकार का पुरुषार्थ था, क्यों इतना रस भर जाता था दादी की मुरली में?
जब खुद।
उसमें इंटरेस्ट लेते हैं तो इंटरेस्टिंग बनाते हैं,
हम्म। जी।
क्योंकि दादी के टाइम वाले भाई बहनें बताते हैं हम कभी मुरली मिस नहीं करते थे,
हम्म।
हम दौड़ दौड़ के पहुंच जाते थे।
जी, जी, जी।
और दीदी जी भी बहुत पर्टिकुलर थे कि सभी सेवाधारी समर्पित भाई बहनें हैं, वो मुरली मिस नहीं करें।
हम्म।
तो कभी-कभी चक्कर लगाती थी और देखती थी कि ये मुरली में नहीं गया है, तो उनको कान पकड़ती थी।
<laughs> ये कान पकड़ना तो अच्छा कान पकड़ना है ताकि सभी उस रूप से अपने जीवन को आगे बढ़ाएं। अ, दादी जी की खास एक चीज़ दीदी जो सब सुनाते भी हैं कि दादी कहा करती थी कि जीवन में मैंने कभी भी झूठ नहीं बोला, मैंने सच ही बोला।
झूठ नहीं बोला।
तो ये एक बहुत बड़ी बात दादी की लगती है। ये कैसे हम सबके जीवन में कैसे आए दीदी, ये वाली एक सुंदर धारणा, क्योंकि आजकल लगता है कि झूठ के बिना तो काम चलेगा नहीं। <laughs>
<laughs> क्या है, जो सच रास्ते पर चलता है वो सच बोल सकता। कभी गलती भी हुई बोलने में क्या हर्जा है।
जी।
और भी बाबा कहते हैं आप गलती कबूल करेंगे तो 50% माफ़ हो जाएगा।
हम्म।
तो इसलिए होना तो चाहिए सच, पर किसी को देह अभिमान है, लज्जा है, तो सच नहीं बताते हैं।
हम्म।
वो संस्कार बदलना पड़ता है और जो डीप रूटेड संस्कार है उसको निकालने में मेहनत लगती है।
जी, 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 जी। लेकिन दादी से प्रेरित होकर हम ज़रूर संकल्प तो यही करेंगे कि हम भी सच सच ही बोलें और झूठ से दूरी बनाए रखें, क्योंकि झूठ तो झूठ ही होता है। ऐसे ही पवित्रता के लिए भी दादी बहुत स्ट्रांग थी और, अ, सभा में ही कह, कहा करते थे कि कौन-कौन पवित्र रहेगा 6 मास या 1 साल। जो इस ज्ञान को नहीं समझते हैं, पवित्रता को नहीं जानते हैं, उनके लिए भी दादी ये कहा करती थी। और सुन रखा है कि लोग तैयार हो जाते थे सहर्ष।
इंस्पिरेशन देने में दादी बहुत होशियार थी
<laughs> जी।
और जब दिल से सबको रिक्वेस्ट करती है तो सबको मानना पड़ता था।
जी, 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 जी। तो दिल से लोग इस बात को स्वीकार करते थे। जी। अ, दीदी, अ, यज्ञ की ही बात, एक प्रशासन की ही बात जब आती है तो अ, घर में यदि दो चार बच्चे ही होते हैं उनको संभालना थोड़ा मुश्किल होता है। अब यहाँ तो हम देखते हैं हज़ारों हैं जो यहाँ रहते हैं और साथ ही बाहर तो फिर सेंटर्स पे हैं ही इतने। तो यदि लोगों में अनबन हो जाती हो, खिटखिट हो जाती हो या ईश्वरीय मार्ग पर चलना सहज तो नहीं है, नियमों का कभी उल्लंघन हो जाता हो, तो दादी फिर इस चीज़ को कैसे हैंडल करती थीं, किस प्रकार से शिक्षा देती थीं?
दादी उनको पर्सनली बुलाकर पूछती थी कि तुमने ये किया, यदि किसी के अगेंस्ट कंप्लेन आई उसको बुलाकर पूछती थी तुमने ऐसे किया, ऐसे नहीं करके ऐसे करती थी तो।
हम्म।
और फिर दोनों को मिलाकर कहती थी अभी आप एक दो को गले लगाओ,
<laughs>
उन्हों को आपस में मिलाकर चलाते थे।
जी। जी, जी, जी। कई बार अनबन हो इतना ज़्यादा होता है कि लोग गले मिलना नहीं चाहते दीदी, लेकिन दादी के सामने गले मिल लिया करते थे।
<laughs>
<laughs> दीदी, विदेश यात्राएं दादी की कैसी रहीं, आपके इसके बारे में कैसे अनुभव हैं और विदेशियों से किस प्रकार दादी मिलती थीं और विदेशियों के कैसे अनुभव रहे दादी के साथ?
विदेशियों के बहुत अच्छे अनुभव रहे। एक प्रवचन के बाद जो पब्लिक थी, ऑडियंस थी, उसमें से एक भाई मुझे कहता है ऐसे फील होता है जैसे दादी हमको बिलोंग करती है, तो अपनापन की भाषणा देती थी।
हम्म। जी, जी।
दूसरा, एक बार मेलबर्न में उसने भाषण किया और एक माता फिर दादी के पास आई। दादी ने सिर्फ हाथ फिराया तो उसने अपना अनुभव सुनाया कि मेरा जो दर्द था चला गया।
अच्छा।
और एक बार एक बच्चा था जो न्यू बॉर्न, नया ही जन्म हुआ था और देख नहीं सकता था,
जी। हम्म, हम्म।
तो दादी ने उसको अमृत पिलाया और वो देखता हो गया।
वाह, वाह, सुंदर।
मतलब ऐसे चमत्कार भी हुए।
जी, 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 जी।
और दादी बहुत फ्रेंडली, जहाँ भी जाती थी फ्रेंडली, सबके साथ मिलजुल के सेवा करती थी।
हम्म। जी, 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 जी। भारतवर्ष में तो विशेष रहा ही दीदी, अ, दादी की जो सेवाएँ थीं, खास करके, अ, जो शिकागो में जो धर्म सम्मेलन था, विश्व धर्म सम्मेलन, उसके बारे में भी काफ़ी चर्चा होती है कि दादी ने उसमें भी बहुत अच्छा वक्तव्य दिया था। वहाँ किस प्रकार की लोगों की फीलिंग थी जब पूरे विश्व के धर्म से जुड़े हुए लोग थे और दादी ने Brahma Kumaris इसको रिप्रेजेंट किया था?
नेचुरली दादी का प्रवचन इतना अच्छा था क्योंकि वो शिकागो में हुआ था, वो स्वामी विवेकानंद का सौ वर्ष का वहाँ, तो जैसे विवेकानंद ने धर्म का प्रचार, हिंदू धर्म का प्रचार किया था वहाँ, दादी ने उसी स्टेज पर ब्रह्मा कुमारियाँ को आगे किया।
जी, जी, जी। जी। तो उसका भी बहुत सुंदर प्रभाव रहा। जी, दादी ने जो विशेष सेवाओं को अलग-अलग जो विश्वव्यापी जो सेवाएँ थीं, कई प्रकार की million minutes of peace appeal या इस, इस प्रकार की, तो यूएन ने भी बहुत अच्छी तरह से इसको मान्यता दी और विश्वविद्यालय को प्राइज़ भी मिले थे। तो दादी के लिए जो ये सेवाओं का विशेष जो एक सुंदर संकल्प और यात्रा थी, तो उसके लिए दादी को और विश्वविद्यालय को किस प्रकार के कुछ प्रशस्ति पत्र या सम्मान भी दिए गए?
वैसे आइडिया तो ब्राह्मणों का था।
जी।
ऑस्ट्रेलिया के दो ब्राह्मण रास्ते में रुक गए थे, उन्होंने कहा चलो हम योग करें।
हम्म, हम्म।
फिर उन्होंने कहा या तो meditation करो, या तो पॉजिटिव थिंकिंग करो, या तो प्रेयर करो।
जी।
तो सारे विश्व में हमको वन मिलियन मिनट इकट्ठी करनी थी।
हम्म, हम्म।
उन दिनों में तो कंप्यूटर भी इतने नहीं थे। कंपाइल किया और वन बिलियन से ज़्यादा मिनट हो गई।
वाह। <laughs>
तो हम लोगों को छः देशों में peace प्राइज़ मिला।
जी, जी। अच्छा।
और दादी ने वो स्वीकार किया।
हम्म, हम्म, हम्म। मतलब दादी की प्रेरणा से ये सुंदर सेवाएँ जो हैं विश्वव्यापी हो गई और Brahma Kumaris इसका नाम भी विश्व पटल पर आ गया। तो दीदी, दादी का इतना सुंदर और विशाल व्यक्तित्व किस किस विषय में बात करें ऐसा लगता है। खास दादी एक, एक स्लोगन दिया करती थी कि निमित्त, निर्मल और निर्माण, ये खास दादी के स्लोगन के रूप में जाना जाता है। तो इसके संदर्भ में क्या कहेंगे दीदी, क्या दादी के जीवन में इन तीनों चीज़ों को लेकर के आपने देखा या लोगों ने देखा?
दादी हमेशा अपने को निमित्त समझती थी और नेचुरली पवित्र थी, निर्मल थी और निर्माण थी।
जी।
अपने को हेड है वो समझकर कभी भी उनको अहम नहीं आया, नम्र रहती थी।
जी, जी, जी।
और हर एक दादी को दादी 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 कहती थे,
<laughs>
तो रिस्पेक्ट देती थी सबको।
जी, जी, जी। दीदी, यदि दादी के बारे में मैं एक-एक चीज़ें आपसे जल्दी-जल्दी में पूछना चाहूँ तो वो एक-एक चीज़ जो आपके माइंड में तुरंत जैसे फ्लैश होता हो, दादी की एक शिक्षा जो आपको हमेशा याद रहती है।
मैं और मेरापन छोड़ो, बाबा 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 करते रहो, सब कुछ बाबा का।
जी। दादी की एक विशेष विशेषता।
दादी बहुत प्रेम स्वरूप थी और हमेशा वो अपने आप को अवेलेबल रखते थे। ठंडी के दिनों में बाहर आंगन में धूप में बैठती थी तो सब लोग आकर ओम शांति करके जाते थे। और मैं कभी-कभी कुछ भी प्रश्न होता था, दादी की, दादी जान के सामने लंबी क्यों होती थी, तो मैं फिर दादी से टाइम मांगती थी, दादी जी मुझे मिलना है, चलो।
हम्म। <laughs>
उसी समय पाँच मिनट में हमको जवाब मिल जाता था।
जी, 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 जी। दादी के लिए एक विशेष बात जो सभी कहते हैं कि एक चीज़ ये जो है दादी में वो सबसे खास है, सबसे अलग है।
वही मैं कहूँगी, प्रेम स्वरूप, मातृ स्वरूप।
जी, जी, जी।
दादी के जाने के बाद सभी मधुबनवासी कहते थे कि वी मिस मदर, हम मिस करते हैं माँ को।
<laughs> जी।
तो टीचर तो अच्छी थी ही, परंतु साथ-साथ माँ भी थी, फ्रेंड भी थी।
बाबा के साथ का एक विशेष संबंध दादी का।
नेचुरली बाप बेटी का विशेष संबंध,
जी, जी। इसीलिए बाबा शायद उनको कुमार का बेटा ही कहा करते थे कि बाप बेटी का सुंदर सा संबंध। एक विशेष गुण दादी का जो सबको दिखाई देता था दीदी कि ये खास गुण दादी में है जो हम सबको प्रेरित करता है।
बाबा के लिए प्यार, नेचुरली है, जिनका बाबा से इतना प्यार होता है औरों को भी इंस्पायर करता है।
जी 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 जी। दीदी एक अंतिम बात दादी के लिए कि दादी ने अव्यक्त होने से पहले ये जैसे धुन सी लगा दी थी, मुझे कर्मातीत होना है, कर्मातीत होना है, कर्मातीत होना है। तो वो जो अंतिम दादी की स्थिति थी कर्मातीत अवस्था के नज़दीक की, उस समय की स्थिति कैसी थी? आपने उनको किस रूप में देखा? हम सब भी उससे प्रेरित हों।
वो कितना भी बीमार थे पर योगी थे। एक ऑस्ट्रेलियन भाई उनके अंतिम घड़ी के टाइम वहाँ पहुँचा तो कहा कि अंतिम समय भी इनकी दृष्टि इतनी पावरफुल थी, अर्थात योग युक्त।
दीदी यदि आज दादी हम सबके बीच में होती, हम सबको आज शिक्षा देना चाहती, सावधानी देना चाहती, कोई प्रेरणा देना चाहती, तो वो शिक्षा, सावधानी या प्रेरणा क्या होती?
दादी जी यही कहती थी कि बाप को याद करो और यज्ञ सेवा करो, चाहे तन से, चाहे मन से, चाहे धन से। और धन से और तन से सेवा करने वाले बहुत हैं, मनसा सेवा करना ये योगी तपस्वी की ही निशानी है।
जी जी। तो हम भी तन मन धन से इस यज्ञ की सेवा करें और इसे सफल करें विश्व कल्याण के लिए। दिल से बहुत बहुत शुक्रिया दीदी, आज दादी के पूरे ही जीवन चरित्र को आपने हम सबके सम्मुख रखा है, हम सबको प्रेरित किया है। दिल से बहुत बहुत आपका शुक्रिया। ओम शांति।
ओम शांति।
मित्रों, दादी जी का बहुत ही सुंदर प्रेरित करने वाला जीवन चरित्र, कितनी सुंदर शिक्षाएँ हमने दादी जी के जीवन से प्राप्त की। एक बहुत प्यारी सी बात दादी जी कहा करती थीं, उससे मैं अंत करना चाहूँगा। यूँ तो बात जैसे सागर जैसी विशेषताओं को गागर में भरने जैसी है, फिर भी दादी जी की बहुत सुंदर सी एक बात जो हम प्रेरित करती है हम सबको, वो ये कि दादी कहती थी कि बड़ा बड़ा कैसे बना। सोचो, उसको दाल को रात को भिगाया जाता है, पूरी रात भीग के रहता है, सुबह उसको पीसा जाता है, फिर पीस करके फिर गरम-गरम तेल में डाला जाता है, फिर निकाल करके उसको पानी या दही में रखा जाता है, तब जा कर के इतनी लंबे प्रोसीजर के बाद वो बड़ा बनता है।
अर्थात यदि बड़ा बनना है तो हमें बहुत कुछ सहना पड़ता है, सुनना पड़ता है और सब चीज़ों को अंदर समाना पड़ता है। सचमुच यदि हमें आगे बढ़ना है, नेतृत्व करना है, तो जीवन में इन महानताओं को, विशेषताओं को अपने जीवन में हमें लाना ही होता है। और ऐसी महान विभूतियाँ हमें सिखाती हैं कि कैसे हम अपने जीवन को शीर्ष की ओर ले जा सकते हैं। तो न केवल दादी जी के जीवन चरित्र को हम पढ़ें, सुनें, लेकिन उसे अपने आचरण में लाने का संकल्प ज़रूर करें। ओम शांति।
Dadi Prakashmani Dadi Prakashmani Dadi Prakashmani.